वाराणसी के प्रसिद्ध घाटों का दीदार करने के लिए देशी विदेशी सैलानी वाराणसी आते हैं और इन घाटों से सैलानी नाव में यात्रा करते हैं। यहाँ के नाव चालक यानी नाविक Manjhi समाज से हैं। वाराणसी में Manjhi समाज से लगभग डेढ़ लाख मतदाता हैं और पिछले चुनावों में यहाँ से भाजपा को बहुत समर्थन मिला था। लेकिन अब नाविक खुद को ठगा महसूस कर रहे हैं।
2014 से सरकार बनी है भाजपा की। हम लोग को जैसे जैसे सरकार की टाइम बीतती गई तब से प्रताड़ित हम प्रताड़ित हम लोग को किया गया। नावे को बंद किया गया, नाव को इधर हटाना, नाव को तोड़वाना, हर जगह हर हर प्रकार की समस्या आई। मतलब कहने के मतलब ये है कि सरकार तो आई, लेकिन सरकार को हम लोग ही बनाए, लेकिन सरकार हमारे ऊपर क्यों प्रताड़ित किया गया, क्यों कर रहा है?
हमारे सांसदीय क्षेत्र में लगभग डेढ़ लाख के आसपास वोट है, सारे लोगों ने modi जी को वोट दिया। modi जी सांसद भी हो गए, क्योंकि एक तो कहते समय हम लोग अपने आप को गंगा पुत्र मानते हैं और modi जी जब banaras आए तो वो कहते हैं कि मैं गंगा पुत्र हूँ, मुझे माँ गंगा ने बुलाया है, तो मैं तो अपना भाई उनको मान बैठा था और इस हिसाब से भी हम लोगों ने खूब मन लगा के उनको वोट किया। चुनावें बीत गई, लेकिन उसके बाद हम लोग के ऊपर एक तरह से इस तरह का रवैया अपनाया गया कि जैसे हम गंगा पुत्र नहीं, कोई बहुत बड़े bjp के दुश्मन हैं, क्योंकि हर जगह से सिर्फ और सिर्फ हम लोग को ही प्रताड़ित किया गया। उस पार हम लोग की खेती होती थी। कछुआ सेंचुरी का नाम बहुत दिनों पहले से दिया गया था, लेकिन किसी भी सरकार ने कभी भी हम लोग को छेड़ने का काम नहीं किया। इनके सरकार में आते ही उस पार से हम लोग को खेती करने पर रोक लगा दिया गया। वहाँ कछुआ सेंचुरी है, कछुए अंडे देते हैं और इन लोग को ये भी समझने की ज़रूरत नहीं है, जिसने भी ये कछुआ सेंचुरी लगाया हो कि ये जो आप राजघाट का उधर पुल देख रहे हैं और इधर रामनगर के पुल के बीच में ही कछुओं को रहना है। जैसे ये लोग कछुए को घर में बिठा के प्रशिक्षण देते हो कि आपको इसी के बीच में रहना है, क्योंकि कछुए की अपनी एक धारणा है कि वो लोग, हमारे बड़े लोग कहते थे कि कछुए का एक दिन में कम से कम चौदह किलोमीटर उनको चलना रहता है, भले वो सर्कल में घूमते रहे, एक कुएं में भी रहेंगे तो घूमते घूमते उनको चौदह किलोमीटर चलना है। तो क्या लोग उनको समझा के रखे थे कि आप इसी के बीच में चौदह किलोमीटर चलना है? बार बार कोशिश के बाद भी वहाँ पर कछुआ तो दूर, कछुए का कभी एक अंडा भी नहीं मिला, लेकिन हम लोग को खेती पर रोक लगाया गया। इनके सरकार के पहले होता था एक गंगबरार की ज़मीन बोली जाती है, उसमें होता क्या था, जब पानी बढ़ के जितना भूमि तक जाएगी उसके बाद पानी खिसक खिसक जाता है, उसके बाद हम मल्लाह लोग वहाँ पर खेती बाड़ी कर ले, अपना दुकान दौरी लगा के जो भी अपना व्यापार कर सकते थे और उसका जो तमान होता है वो दिया जाता था। लेकिन इनके सरकार में आने के बाद उस पर भी रोक लग गया।
जी, हर साल हर साल वो होता था, हर साल बाढ़ आता है, पानी में डूबा हुआ जगह हम लोग के लिए वो गंगबरार की भूमि हो जाती थी। जी, उपजाऊ भी हो जाती थी और बढ़िया बढ़िया उपज होता था। वहाँ बंद कर दिया गया। एक ई बोट का भी शुरुआत किया गया था। modi जी ने दो चार ई बोट हमारे ही नावों को लेके उसमें ई बोट मतलब इलेक्ट्रिकल इंजन लगा के लोगों को दिया था, लेकिन वो बोट आज कहाँ है इसका कोई अता पता नहीं है। छोटी बोटें थी वो, ई बोट मतलब इलेक्ट्रिक बोट, इतने बड़े बोट को नहीं चलाया जा सकता था, छोटी बैटरी वाली इंजन उन्होंने लगा के दिया था, लेकिन आज के दिन में वो आवाज़ नहीं करती थी। आज के दिन में वो सब कहाँ है ये हम लोग को पता नहीं है, क्योंकि छोटी नावें थी और इंजन भी उस योग्य नहीं था कि हम लोग उसको ज़्यादा चला पाए। कम पानी में उसको चलाया जा सकता था, बरसात के दिनों में उससे कोई व्यापार नहीं हो पा रहा था।
इंजन लगाने की बात है, तीन साल से ये प्रोजेक्ट चल रही है जिस पे हम लोगों ने काफ़ी सहयोग किया, हम लोगों ने फार्म भरवाए, लेकिन उस सीएनजी तक अभी तक नहीं लगे। और आए दिन आप न्यूज़ में देखेंगे कि आपकी नावें सीएनजी से नहीं चलेंगी तो आपके नावों को उचित कार्रवाई किया जाए, पॉल्यूशन। और हम लोग पर्यावरण को देखते हुए सीएनजी को एक्सेप्ट किए, जबकि सरकार का दायित्व तो बनता है कि वो जल्द से जल्द लगा के इस प्रोजेक्ट को ख़त्म करे, लेकिन ये तीन साल हो गए अभी तक सीएनजी का आधा भी काम नहीं हुआ है। और रह गया लाइसेंस के वगैरह, यहाँ पे बोट के नाम पे लाइसेंस पे ठगी की जा रही है, जहाँ पे हम लोग पैंतालीस रुपया पचास रुपया लाइसेंस देते रहे। आज के डेट में बुला कर लाइसेंस, पहले वो आते थे बनाते थे, और वो बुला कर लाइसेंस बारह सौ, पंद्रह सौ, दो हज़ार इस तरह का लोग से पैसा लेकर लाइसेंस बना रहे हैं, जो कि सर्वतः गलत है। और रह गया banaras का बात, banaras मात्र एक पूरे हिंदुस्तान में bjp का प्रचार स्थान बन गया है। banaras एक महज प्रचार, क्योंकि जितने भी काम दिखाए जा रहे banaras में, जो टूरिस्ट आते हैं, जो टूरिस्ट आते हैं उनको वास्तविकता नहीं पता है। वास्तविकता मुझे पता है, मैं यहाँ पे रहता हूँ, मैं चलता हूँ, क्यों मैं यहाँ पे लोग दिखाई देते, क्यों चलते, ये मैं देखता हूँ। उनको सिर्फ ये दिखता है मंदिर बन रहे हैं, ये इतने से क्यों उसको, और सिर्फ प्रचार के नाम पे ऐसे किया जा रहा है।
कोरोना वैश्विक महामारी के समय सरकार ने नाविकों के लिए कोई राहत का काम नहीं किया।
पहली बात पहली बात तो मैं आपको इस बात से ज़रूर अलग रखना चाहूँगा कि ये modi जी के आने के वजह से टूरिज्म बढ़ी है। टूरिज्म का मतलब है कि पिछले दो साल में लॉकडाउन में लोग नहीं आ पाए थे, सारे लोग अभी इंतज़ार कर, अभी तो कायदे से अगर फ्लाइट वगैरह चलने लगे, सारे देश को लोगों को आने दिया जाए ना, तो ये हमारी दो साल की जो डूबी हुई रकम है वो हम अपनी भरपाई कर लें। अननेसेसरी, जिसकी ज़रूरत ही नहीं है, और हम लोग के ऊपर सौतेला व्यवहार तब भी कोरोना काल में भी हुआ। एक तरफ रोड पर सारी गाड़ियां घोड़े चल रहे हैं और हम लोग के सिर्फ नाव में ही ऐसा न जाने क्या विध्वंसक चीज था कि सिर्फ हमारे नाव को बंद किया गया।
तो कोरोना में आपके साथ थोड़ा डिस्क्रिमिनेशन हुआ आप कह रहे हैं।
एकदम पूरी तरह से हम लोग को पाबंद किया गया चलाने से। लगभग डेढ़ साल के आसपास बीच में कुछ दिन के लिए नाव हमारी चली थी, उसके बाद फिर से उसी तरह बंद कर दिया गया। और बंद करने के बाद लोग कहते हैं लोगों को मुआवजा दिया जा रहा है, लोगों को राशन दिया जा रहा है। हमारे यहाँ बैठे लोग, इतने लोगों में से ही हम लोगों ने लगभग ढाई से तीन हज़ार फॉर्म लोगों का जो एक एक हज़ार रुपए की बात होती थी, अपने हाथ से भर भर के हम लोगों ने दिया और किसी हमारे द्वारा भरे गए किसी भी एक व्यक्ति को भी एक रुपए का अनुदान नहीं मिला।
आज आज टूरिज्म की बात हो रही है, वास्तविकता बता दे, इस समय banaras पूरे विश्व में कोरोना चल रहा है। इस बात को गौर से देखिएगा, पूरे विश्व में कोरोना काल चल रहा है। आज दो साल हो गए, लोग व्यापार से एकदम त्रस्त है और कुछ नहीं मिला है। जब banaras में 50 परसेंट से ज़्यादा होटल लॉज बंद कर देंगे तो वो भीड़ कहाँ जाएगी? वो ज़्यादातर जाएगी दशाश्वमेध और वो मेन मेन अस्सी और ऐसे जो चुनिंदा जगह है वहीं पे जाएंगे और वहीं पे जा रहे हैं। और लोग तो वही देख रहे हैं कि यहाँ पे काफ़ी लोग हैं। ज़रा अन्य घाटों पर जाके देखें, जो नावें बनी हैं, जाकर देखिए, उनसे पूछिए क्या आपको टूरिज़्म से फ़ायदा मिला? वो सीधे कहेंगे कि नहीं, मेरी नावें तो बनी पड़ी है, मुझे कहाँ मिला है। तो ये सिर्फ प्रचार हो रहा है कि modi जी को आने से बहुत ज़्यादा टूरिज़्म बढ़ा है। टूरिज़्म देखा जाए तो अभी एकदम 20 से 30 परसेंट से ज़्यादा नहीं है। जब तक फॉरेन टूरिस्ट यहाँ पे नहीं आ जाते तब तक banaras में टूरिज़्म के नाम पे सिर्फ एक दिखावा है और कुछ नहीं।
सरकार द्वारा प्राइवेट क्रूज का संचालन करने से नाविकों में काफ़ी नाराज़गी है। उनका कहना है कि इससे उनकी रोजी रोटी पर बहुत प्रभाव पड़ेगा।
हमारे banaras के अंदर और जगहों के बारे में तो मैं नहीं जानता हूँ, Kashi के अंदर अपनी एक व्यवस्था यह है कि यहाँ पर लगभग अस्सी घाट है और अस्सी घाटों पर हर एक घाट पर अलग-अलग माझियों का अपना मालिकाना है। वहाँ के माझी उस घाट से अपना व्यापार करते हैं, उस पर भी इन्होंने हस्तक्षेप किया। योगी बाबा ने हम लोग के बीच में क्रूज लाने का काम किया,
कंपटीशन खड़ा कर दिया।
कंपटीशन खड़ा करके, क्योंकि देखिए आज ये क्रूज आया है, आगे एक नहीं अनेक आएगा, और उस क्रूज को लेके हम लोगों ने काफ़ी हंगामा किया। हम लोगों ने लगभग तेरह दिन banaras की नावें बंद रखी, पूरा प्रशासन शासन सारे हिल गए और उसके बाद शासन और प्रशासन के लोगों ने मिल के हम लोगों के साथ, क्योंकि हम लोग का उस समय ये भी कहना था कि जो भी बातें करनी होगी हमारे नाव में आपको आके बैठ के बात करनी होगी। सारे शासन प्रशासन के लोग बीच में आए, नाव में इस चीज़ को तय किया गया कि देखिए, क्योंकि उस समय क्रूज चल रही थी खिड़किया घाट से, धीरे धीरे उनका भाव बढ़ा, वो चले आए अस्सी घाट पर। अस्सी घाट पर आके चलाने लगे और वो हम लोगों से इस बात पर सुलह किए कि देखिए अभी त्वरित में इसको हटाया नहीं जा सकता है, अभी यहाँ से आधा किलोमीटर दूर हम ले जा रहे हैं, तीन महीना बाद इस क्रूज़ को हम लेके चले जाएंगे सामने घाट। तीन महीना तो छोड़ दीजिए, तीन से चार साल बीत गए, क्रूज़ वहाँ से एक क्रूज़ तो हटा नहीं, तीन चार और क्रूज़ आ गए हैं। ये क्रूज़ वाले अगर देखा जाए तो लोगों का यही कहना है कि ये क्रूज़ कोई सरकारी नहीं है, ये सारे प्राइवेट लोग। वही इसीलिए मैं कहता हूँ कि यहाँ पर जो हुआ है सिर्फ और सिर्फ व्यापार हुआ है। व्यापार के नाम पर एक एक चीज़ को धीरे धीरे बढ़ावा देते जा रहे हैं। और जबकि हमारे सिस्टम में ये है कि सिर्फ हम Manjhi Samaj के लोग ही banaras में नौका संचालन करके अपना जीवन यापन करेंगे। एक क्रूज़ लाए, एक क्रूज़ के बाद हो सकता है संभवतः दूसरे बड़े माफिया लोग भी यहाँ पर अपनी नावें उतारने लगेंगे, तो उस समय पूरा मारकाट का माहौल बनेगा। इन सब चीज़ों से उनको कोई फ़र्क नहीं पड़ता है कि आगे क्या होगा, अपने इच्छा से वो कार्य पे कार्य करते चले जा रहे हैं।
नाविकों का कहना है कि सरकार द्वारा गंगा की सफाई के नाम पर बहुत खर्चा तो हुआ है, लेकिन सफाई नहीं हुई।
नदी पे रत्ती भर भी काम नहीं हुआ। आज से पंद्रह दिन पहले आप गंगा जी की हालत देखते हैं तो अभी जो रंग दिख रहा है उस अगर आप कपड़े को उसमें से डुबो के वाइट कपड़े को निकाल लीजिए तो पूरा भूरे रंग का हो जाएगा। उस कदर नदी का कलर हो गया था गंगा जी का। आज माँ गंगा की कृपा है, आज उन्होंने अपने आप को थोड़ा स्वच्छ कर लिया है। तो गंगा जी में अगर काम हुआ है, इस बात से मैं परहेज करता हूँ, गंगा जी में रत्ती भर काम नहीं हुआ।
दो दिन बाद वाराणसी विधानसभा में चुनाव है और नाविकों का कहना है कि लोग प्रधानमंत्री narendra modi के नाम पर वोट डालते हैं, लेकिन यहाँ के विधायक और मुख्यमंत्री ने कोई भी काम नहीं किया है।
तो लोग अगर कोई वोट करने भी जा रहा है तो modi जी के नाम पर। भाई banaras के लोगों को यहाँ के विधायक को देखना चाहिए कि कौन विधायक है, यहाँ का मुख्यमंत्री कौन बनना है, उसके नाम पर वोट करना चाहिए। लेकिन लोग को ये भी नहीं पता होता कि ये कौन सी पार्टी है, कौन लोग खड़े हैं modi जी के नाम पर। वही तो मैंने बोला कि इन लोग को अगर कुछ भारी पड़ने वाला है तो ये पाँच किलो चावल जो है ये बहुत भारी पड़ सकता है, अन्यथा इन्होंने जो भी काम किया है सिर्फ और सिर्फ व्यापार किया है, इसके अलावा कुछ नहीं किया है।
जी, मैं मैं samajwadi party का मैं लाइक करने लगा हूँ, क्योंकि samajwadi party जब जब थी तब हम लोग को इतना प्रताड़ित नहीं की, किया जा रहा था। आज़ादियाँ थी, जैसे भी कोई रहता था, कोई रोक टोक नहीं रहता था, भाईचारा था, प्रेम था लोगों के बीच में। लेकिन इस सरकार में, इस सरकार जब से बनी है, हिंदू मुसलमान, अगर मैं मेरा दोस्त कोई मुसलमान है तो कोई भाजपा का है तो कहता है अरे मुसलमान से दोस्ती की हो। अरे हिंदू मुसलमान में क्या फ़र्क है, खून तो एक ही है ना।
भगवान तो एक ही इंसान को न भेजा है, लेकिन ये लोग धर्म की राजनीति करके, लोगों को प्रताड़ित करके ये बहुत अच्छा नहीं कर रहे हैं।
तो क्या हिंदू उसी को बोला जाता है जो मंदिरों को तोड़े, जो मूर्तियों का विध्वंस कर दे, उसी को हिंदू बोला जाता है? आपके सामने दिख रहा है कॉरिडोर, इसमें कम से कम साढ़े तीन सौ मूर्तियों का विध्वंस किया गया। इसमें विध्वंस करने वाला क्या कोई पाकिस्तानी शासक था? या modi जी पाकिस्तानी हैं क्या जो इतने मूर्तियों का विध्वंस कर रहे हैं? तो अगर ये उनके विधायक बात करते हैं तो हम Manjhi Samaj के लोग भी modi जी से ये बात करना चाहेंगे, उनको बताना चाहेंगे कि क्या आप मुसलमान हैं जो इतने मंदिरों मंदिरों का विध्वंस कर रहे हैं? तो आप इस चीज़ को भी उन लोगों के लिए एक जवाब है कि पहले आके वो Kashi में यहाँ के मंदिरों का विध्वंस देखें, उसके बाद दूसरे के बारे में बात करें।
तो banaras में कभी वो हिंदू मुस्लिम दंगा हुआ है कभी?
देखिए, अब इस बात को कहने से लोगों को बहुत बुरा लगता है। असल में एक एक चोर को घर का आप संरक्षण करने के लिए, रक्षण करने के लिए दे दीजिए तो निश्चित तौर पर घर में कभी चोरी नहीं होगी। तो सीधा सीधा हमारा तो ये कहना है कि जब दंगाई ही सरकार में होंगे तो दंगा होगा कहाँ से? हमारे तो असल में दंगाई यही लोग हैं जो दूसरे की सरकार में दंगा करते थे, करवाते थे। वास्तविक दंगाई तो यही लोग हैं जो हमेशा हिंदू मुसलमान के नाम पर दंगा करते थे। इनको अपने सरकार का डर है कि हम दंगा करेंगे तो हमारा सरकार डूब जाएगा, इसलिए आजकल जब से इनकी सरकार बनी हुई है दंगा बंद है।